ओम नमस्य वाई मैं हूँ आज उत्राखंड के गोपिश्वर के पास एक गाउं करता है सगर और सगर गाउं से टैकिंग शुरू होती है रुद्रनाथ महादेव की रुद्रनाथ महादेव जो पंच केदार हैं उन में से एक केदार हैं और यहां से करीब 28 km का ट्रेक शुरू होता है और यह देखो नजारे यहां के आज हो रखे हैं यह मस्तवाले और यह सामने होटल है जहां पर हम रुके हैं दल्कुर नजारों पर सामने पर यह जो भावी जी दिख रही हैं इनोंने खाना करा रहा हैं अब यह देखास करके चुके हैं तो अब हमारे साथ हो गया है एक खेल खेल यह हुआ है कि हम रुद्रनाथ तब नहीं जा पा रहा हैं और उसके पीछे रीजन यह है यहां उत्राखंट में अलट जारी गया हुआ है है अथारह तारीक तक का अलट है ऐसा भी नहीं है कि आज का हो तो हम कल चले जाएंगे आज रोख सकते थे लेकिन अथारह तारीक परस्णों तक तो हम बड़ी उम्मीदों से और बल्के केवल एक ही काम से चले थे कि हम इस बार जाएंगे रुद्रॉद्राथ का ट्रैकर नहीं हुपा रहा है dim. अब हमने दूसरा रास्ता निकालाए अब हम जा रहे हैं पम जा रहे हैं मुट्धा और चोप्ता से ट्रैक करेंगे देखो भाई नजारे वह बाटरफॉल रखता आएगा नीज में लेकिन इतरा है बहुत अच्छा और यह सामने सगर विडेश कि अच्छा में बार बार में गाड़ी रोखनी पड़ रही है और यह देखो भी क्या गज़ा कि अधर के साथ और यह इदर आगी अच्छा बहुत सूर हो रहा है आप लोगों को यह वाज आ रही होगी बहुत पर साथ में तो बहुत ही एग्रेशिव हो जाती है उत्रागंड की दिवार यह सामने एक ब्रेज है अधर से हम आए थे और रुद्रनाथ के रुद्रनाथ के दू रास्ते हैं एक रास्ता है सगर से दूसरा रास्ता है मंडल से को यह हम जहां कड़ी हुए यह मंडल है आप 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 है है कर लाल हम आ गए हैं तोंग नाथ तोंगनात बोले तो छोप्टा और कियां से कॉन अपकर ग्रेंगे हम श्टार्क और हमें डाउट था कि बाकी के सारे ट्रेक बंद किये हुए हैं अलड की वज़े से तो हो सकता है तुंगनाथ भी बंद कर दिया हो लेकिन हमने पता गिया और तुंगनाथ ट्रेक खुला हुआ तो हम आगे यहां पर चौकटा और अभी बज़े हैं 11 अपना तुंगनाथ जी और यहां पर यह अच्छी बात ही है इस ट्रेक की के पूरा बना हुआ है यह सारे जो पेड़ देख रहे हो यह बुरांस के पेड़ है जो मैंने लास्ट ट्रेक किया था वो मार्च के महिने में किया था तो इस पर बहुत सारे फूल्ड खेले हुए थे रंग बेरंगे और अल्टिमेट्स द्यू होता है यहां का पूरा लाल गुलावी जो यह पूरे लदे हुए होते हैं पेड़ उसके बीच में से आप ट्रेक कर रहे होते हो बड़ा रंजीन सा ट्रेक होता है लेकिन इस मौसम के भी एक लगानद है यह इतनी गिरीन री है यह जो पानी चल रहा और इधर अभी बादल बने हुए तो इधर का जब वीव किलियर होगा तो फिर इधर के भी बहुत अच्छे नजा रहे आएंगे इस साइट से हम चल के आये हैं और यह वह पॉइंट है यहां से मंदर देखना सुरू हो जाता है वह सामने बहुत बातलों के वीजों यह मंदर देख रहा है वह मंदर है तुंगनात का अभी हमें वहां तक चड़ाई हो चाहिए और बर्सात के दिनों में जो नेचर है उसक आप वह पढ़िए यहां पर इतना जवर्जस्स क्रियेशन होता है की जायव हम बसाथ में नहीं आते हैं तो है यह पूरी पत्थर की भी अ कि लिकिंघ को इसे लगता है कि जैसे यह स्पेस्ट बनाई है लेकिन यह सारा नेचर क्रियेशिन हृ लूरा ह lavender इंगे बज़ गई तुंगनात जी का मंदिर बोह रहा और यहां इसे दोकाने श्टार मीं तुमनाथ जी में से एक हैं तुंगनात जो पंच के दार हो में से तुरितिय हैं यहाँ पर माहादिर जी की बोजाओं की दर्शाने जै बाबा तगुनात पहुंच गए बाबा के दर्वार में मंदिर इधर नीचे का सीन इस मौसम में जो मैंने सीन देखे है ना इतना मैंने पाड़ों पर ट्रबल किया है लेकिन जो इस वाली ट्रिफ में सीन देखे हैं वैसे सीन पहले नहीं देगए लग गया हम लोग लाइन में कर लिए अंदर जाके अंदर फोटोग्राफ यह लाउड नहीं है तो आपको दर्शन नहीं करा पाए और यह देखो यह बाबा का मंदिर यह यहां से एक एंजडी और यह लेंदी महाराज बिराजियों करते हैं परेक्रमा एक चीज जो मुझे सबसे अच्छी लगती है वो यह कि जितने भी स्ट्राइब की मंदिर है जहां ट्रेकर करके जाते हैं यहां पैदल चनके जाते हैं बहुत थकान होती है लेकिन जैसे मंदिर में दर्शन करो ना थकान हो जाती है चूमंतर और विल्क कि उतरने के लिए द्यार यह प्राचीन मंदिर बाबा तंगनात का है कि दुनिया का सबसे उंचा सिब जी का मंदिर है यह कि अग्या कि फैनली तंगना जी के दर्शन हुए बहुत अच्छे यात्रा रही बहुत अच्छा ट्रैक्राफ कि नजी जम आ गए नीचे यह तंशलात का यह रास्ता है यह जाते हैं लेकिन आजकर बंदा है और यह नजारे हैं अभी के इस साइड में बादल आ चुके हैं बारिस बहुत छोटी-छोटी बूंदे पड़ रही हैं लेकिन कभी भी आ सकती है तो यह वीडियो कैसा लगा यह बताएं क्या सुधार और कर सकते हैं यह बताएं और आज के वीडियो को हम यहीं खतम करते हैं जैबाबात तुंगनात ओम नमस्यभाए